दोस्तों, कतर में ड्यूटी के टाइम में जो ड्रेस कोड आया है, इसके बारे में मैंने आप लोगों को डिटेल के साथ में बता दिया है और रेफरेंस के साथ में शेयर किया है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं aslam alam और आप देख रहे हैं Gulf Xpert. दोस्तों, इस वीडियो में भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आप लोगों के साथ में शेयर करने वाला हूं, जो कि बिल्कुल फ्रेश है। आप यहाँ स्क्रीन पर रेफरेंस के तौर पर देख सकते हैं। आप लोगों को एक पोस्ट नज़र आ रहा होगा। यहाँ पर कहा जा रहा है कि कतर में जो ऑफिसर सरकारी ड्यूटी करते हैं, ऐसे लोगों के बारे में ड्रेस कोड लाया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना। वीडियो के साथ में आप लोग आखिर तक बने रहें ताकि आप लोगों को इसके बारे में डिटेल से मालूम हो। यहाँ पर मैं इसको थोड़ा आप लोगों को जूम करके दिखा रहा हूँ। अब कतर में सरकारी जॉब करते हुए आप लोगों को इस तरह के ड्रेस लगाने होंगे। यहाँ पर दोस्तों आप लोगों को नज़र आ रहा होगा, ये जो है एक नंबर पर इसको रख रहा हूँ। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि कतरियों के लिए इस तरह का ड्रेस होगा। वो लोग तोप पहनते हैं, इसी तरह गतरा यानी कि रुमाल पहनते हैं जो कि सफ़ेद रुमाल है। इसी तरह यहाँ पर आप लोगों को इकाल भी नज़र आ रहा होगा। इकाल सर के ऊपर में जो काली पट्टी होती है वो इकाल है। तो कहा जा रहा है कि कतरियों का जो है ड्रेस इस तरह होगा। ऐसे लोगों के लिए जो कि नन कतरी हैं, वहाँ पर इकामा बनवा करके रह रहे हैं, तो ऐसे लोगों के लिए कहा जा रहा है कि उन लोगों का ड्रेस इस तरह होगा। अगर आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि खारजी लोगों का जो है ड्यूटी के टाइम में किस तरह का ड्रेस होगा। दोस्तों, ये जो है मेल की बात हो गई। अब यहाँ पर फीमेल के बारे में देख सकते हैं। ये आप तीन नंबर पे देख सकते हैं, कतरी लेडीज जो है तो उन लोगों को जो है इस तरह का ड्रेस पहनना होगा। उन लोगों को वहां पर अबाया के साथ में सर को ढकने वाला कपड़ा भी अपने सर में लपेटना होगा। फोटो में आप लोगों को जिस तरह दिखाया जा रहा है, कतरी लेडीज का ड्रेस इसी तरह होगा। जबकि यहाँ पर आप लोगों को चार नंबर पे जो नजर आ रहा है, ये जो है नन कतरी लेडीज का ड्रेस इस तरह होगा। इसको मैं थोड़ा और जूम करके आप लोगों को दिखा रहा हूं ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ सके। अगर आप गवर्नमेंट जॉब करते हैं तो आप लोगों को कुछ इसी तरह का ड्रेस लगाना होगा जॉब के टाइम में। इसी तरह दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को नीचे में तीन नोट भी नजर आ रहे होंगे। इसमें कहा जा रहा है कि ड्यूटी के टाइम में जो स्पोर्ट जूता होता है उसको नहीं पहन सकते हैं। अगर डॉक्टर सजेस्ट करेगा तो पहन सकते हैं, बिना डॉक्टर के सजेस्ट किए हुए स्पोर्ट जूते को यूज़ नहीं कर सकते हैं। इसी तरह यहाँ पर दूसरे नंबर पर कहा जा रहा है कि छोटे कपड़े नहीं पहन सकते हैं या इसी तरह टाइट या ये के तंग कपड़े को नहीं पहन सकते हैं और जो कपड़ा बहुत ही ज़्यादा भड़कदार हो, इसके बारे में यहाँ पर कहा जा रहा है कि कपड़े का कलर इस तरह नहीं होना चाहिए। इसी तरह यहाँ पर तीसरे पॉइंट में कहा जा रहा है कि ड्यूटी के टाइम में हद से ज़्यादा बन संवर करके जाने की इजाज़त नहीं होगी, नॉर्मल तरीके से जा सकते हैं। इसी तरह यहाँ पर कपड़े के बारे में भी कहा जा रहा है कि इसको ज़्यादा डिज़ाइन करके पहनना, इसकी भी इजाज़त नहीं होगी।
कल वाली वीडियो मैंने आप लोगों को बताया था कि ministry of commerce and industry की तरफ से जो सर्विस दी जाती है उसमें 90 परसेंट तक की छूट दी जाती है। अगर आप लोगों ने उस वाली वीडियो को नहीं देखा तो जा कर के ज़रूर देख लें, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। दोस्तों, इस तरह की जानकारी मेरे ख्याल से आप लोगों को यूट्यूब चैनल पर सबसे पहले Gulf Xpert पर मिलता है, उसके बाद में ही किसी दूसरी जगह मिलता है। तो इसीलिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें ताकि आपको कतर के बारे में हर छोटा बड़ा अपडेट टाइम पर मिल सके। इसके अलावा दोस्तों, यहाँ पर खास करके जो अपडेट कतरियों के लिए है, यहाँ पर आप जो है स्क्रीन पर देख सकते हैं, कहा जा रहा है कि अगर कतर में कोई सरकारी इवेंट होता है तो वहाँ पर जो ऑफिसर शिरकत करेंगे तो उन लोगों को जो है किस तरह का ड्रेस पहनना होगा। गर्मी के दिनों में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सुबह के टाइम में इस तरह का ड्रेस होना चाहिए, जबकि असर के टाइम में इस तरह का ड्रेस होना चाहिए, रात के टाइम में इस तरह का ड्रेस होना चाहिए। इसी तरह यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये जो है ठंडी के मौसम में है, तो ठंडी के मौसम में सुबह के वक्त में इस तरह का ड्रेस होना चाहिए, जबकि असर के वक्त में इस तरह का ड्रेस होना चाहिए, जबकि ठंडी के मौसम में रात के वक्त में इस तरह का ड्रेस होना चाहिए। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में आप लोगों को कतर में जो ऑफिसरों के लिए ड्रेस कोड का रूल लागू हुआ है वो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो को लाइक करके आगे ज़रूर शेयर करें। बहुत बहुत शुक्रिया।